नमस्ते, कैसे हैं आप सभी? मेरा नाम Deepshikha Thakur है और Deepshikha Commerce में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ Saving Account के बारे में। अब ये Saving Account क्या होता है, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं बचत खाता। अधिकतर लोगों का यही अकाउंट होता है, शायद आपका भी होगा। तो जानते हैं कि आखिर इसमें होता क्या है, क्योंकि बहुत लोगों को बहुत जिज्ञासा होती है कि ये अकाउंट किस तरीके से खुलता है, किस तरीके से काम करता है। सबसे पहले हम आते हैं Saving Account को। इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं? बचत खाता। अब ये अकाउंट कहाँ खुलता है? तो ये अकाउंट खुलता है बैंकों में। जहाँ पे आप जाते हो, आप बोलते हो कि मुझे ये अकाउंट खुलवाना है और बैंक आपको ये अकाउंट खोल के देती है। अब इसमें आप थोड़े थोड़े पैसों को जमा करते हो, थोड़े थोड़े पैसों को जमा करते हो और लंबे समय तक, कोई लिमिट नहीं है कि कब तक जमा करना है, आप जब तक चाहे ये अकाउंट रख सकते हैं। इसका कुछ लिमिट होता है कि आप किस तरीके से ब्याज दोगे, किस तरीके से ब्याज लोगे। जैसे बैंक क्या करती है, बैंक करती है पैसों का व्यापार, वो पैसों का धंधा करती है, वो पैसों से पैसा कमाती है। तो यहाँ पे जो बैंक होती है, आपके रखे हुए पैसे पे वो क्या करती है, आपको ब्याज देती है, ब्याज देती है आपको, याद रखिएगा ये बात, ब्याज आपको देगी क्योंकि आपने इसके बैंक में पैसा रखा है, भले उस पैसे का वो कहीं-कहीं उपयोग करता है और पैसे कमाने के लिए, इस वजह से आपको वो एक ब्याज देता है। तो ये ब्याज की दर किस पे डिपेंड करता है, ये निर्भर करता है बैंकों की तरफ कि आखिर ये किस प्रकार की बैंक है, किस प्रकार की शाखा है। जैसे अगर आपका private bank होगा तो वो आपको ब्याज ज़्यादा देगी, अगर आपका सरकारी बैंक है तो आपको ब्याज कम मिलेगा, लेकिन सेफ्टी ज़्यादा होता है। और जो अर्ध सरकारी बैंक होती है वो आपको मिनिमम मानी मध्य स्तरीय ब्याज देगी, ना कम ना ज़्यादा। जैसे अगर आप इस अकाउंट में Saving Account खुलवाते हो तो क्या होगा आपको, आप वहाँ पे 10 लाख तक लाख तक का सालाना यहाँ पे जमा करवा सकते हो एक Saving Account में। ये इसके एक फ़ायदे की तरफ से आप देख सकते हैं। फिर आप वन टाइम में वन लाख रुपए तक जमा करवा सकते हो इस Saving Account के अंदर। अब इसमें क्या होता है कि आप जब पैसों को यहाँ पे जमा करवाते हो तो उसमें भी आपको ब्याज मिलता है, ठीक है, लेकिन किस रेट से मिलता है, किस रेट से आपको ब्याज मिल रहा है, ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए हम समझेंगे कि जो private bank होती है वो क्या करती है आपको, वो आपको तीन परसेंट से लेकर के सात परसेंट तक का ब्याज देती है। लेकिन जो सरकारी बैंक होती है वो क्या करती है, वो आपको कम से कम थ्री परसेंट से लेके फोर या फाइव तक ही जाती है, इससे ज़्यादा वो नहीं जाती है। जो बैंक होती है वो आपको प्रोग्रेसिव पैसे पे यानी प्रोग्रेसिव अमाउंट पे क्या करती है, पैसे का ब्याज बढ़ाती है। अब कैसे, इसको भी समझ लेते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, कि जब आप इसमें जमा करते हो पैसे तो आप पाँच लाख रुपए जमा कर रहे हो तो बैंक क्या करेगी, इस पाँच लाख रुपए पे तीन परसेंट का ब्याज देगी, यानी तीन प्रतिशत का ब्याज देगी। जब आप इसको इस अमाउंट को रखे हुए हैं और एक्स्ट्रा अमाउंट यहाँ पे दो लाख रुपए जमा करवा दिया आपने, तो आपको इस पे क्या मिलेगा, फाइव परसेंट का अमाउंट। ऐसे करके ये क्या है आपका प्रोग्रेसिव अमाउंट, यानी आपका अमाउंट प्रगतिशील है। वो सिर्फ पाँच लाख पे नहीं, आप ऐसा नहीं कर रहे हो कि पाँच लाख डाला फिर निकाला फिर डाला फिर निकाला, पाँच लाख रखे हुए हैं फिर एक्स्ट्रा उसमें और जमा किए हैं। तो ऐसे प्रोग्रेसिव अमाउंट पे, ऐसे प्रगतिशील अमाउंट पे क्या करती है बैंक, आपको ब्याज की दर बढ़ाती है। वो पाँच लाख पे उतना ही ब्याज देगी, बस जो बढ़ गया है दो लाख रुपए, यानी सात लाख हो गए टोटल, तो दो लाख पे आपको क्या देगी, ब्याज की दर बढ़ा देगी। ऐसा बैंक करती है। अब आते हैं हम इसके फायदे और नुकसान की तरफ, क्या कि इसके क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है, उसको सबसे पहले हम समझ लेते हैं, क्योंकि आपको जानने की उत्सुकता होती होगी कि आखिर इसके फायदे क्या हैं। तो जब आप इस अकाउंट में पैसे खुलवाते हो तो आप कम कम अमाउंट में पैसे जमा कर सकते हो। ऐसा कुछ नहीं है कि हाँ चार सौ कैसे जमा करूँ, पाँच सौ कैसे जमा करूँ, नहीं, आप चाहे तो दो सौ रुपये भी जमा कर सकते हैं एक अकाउंट के अंदर, जो कि Saving Account होता है हमारा। दूसरे क्या फ़ायदे हैं कि आपको जब ये अकाउंट खुलता है तो आपको ये बैंक एक Debit Card इशू करती है, जिसके सहारे आप ऑल इंडिया कहीं भी पैसे निकाल सकते हैं। जैसे वो कार्ड, ये वो कार्ड किस तरह से दिखता है, वो कार्ड इस तरीके से दिखता है, जिसमें क्या दिख रहा है आपको, एक है वीज़ा कार्ड, मास्टर कार्ड और रूपी कार्ड, तीन प्रकार के कार्ड होते हैं। जो ये तीन कार्ड में क्या डिफरेंस है मैं किसी दिन और बता दूंगी। पहले हम आते हैं कि आखिर ये अकाउंट इसमें तीसरे तीसरे फायदे क्या हैं, उसको सबसे पहले हम समझते हैं। तो इसके तीसरे फायदे ये हैं कि जब भी आप इस Debit Card को यूज़ कर रहे हैं तो आप इसके यूपीआई पिन को यूज़ करके क्या कर सकते हैं, ऑनलाइन बैंकिंग कर सकते हैं, ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, जिसकी सुविधा आजकल ही कुछ ही टाइम पहले से स्टार्ट हो गई है। जैसे आप ये सोलह नंबर का आप देख रहे हैं पिन, तो आपको एक Debit Card मिलेगा जिसमें सोलह नंबर का ये पिन मिलेगा। इसका कुछ अंतिम नंबर आप यहाँ पर डालोगे और अपने यूपीआई पिन को डाल करके, जो कि पीछे लिखा होता है, और बैंकिंग, नेट बैंकिंग स्टार्ट कर सकती हो। यहाँ पे आपको वैलिडिटी देगा कि कितने टाइम तक ये वैलिड रहेगा और क्या ये एक्सपायर होगा। इसको हम प्लास्टिक मनी भी बोलते हैं, क्योंकि ये एक तरह का क्या है, ये एक तरह का प्लास्टिक वाला हमारा पैसा है जिसको हम एटीएम मशीन में जाते हैं और पैसे निकाल लेते हैं। अब इसके चौथे फायदे क्या है, क्योंकि ये प्रोग्रेसिव अमाउंट पे क्या दे रहा था, हमें पैसे दे रहा था, तो ये भी इसका तो एक फ़ायदा हो गया। तो ये हो गया इसका चौथा फ़ायदा।
पांचवा फ़ायदा क्या हो सकता है कि जब आप इस अकाउंट को खुलवाते हैं तो सेफ्टी की फुल गारंटी है, आपका अकाउंट अनलिमिटेड रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप जितना चाहे उतना प्रोग्रेसिव अमाउंट को बढ़ा करके इंटरेस्ट ज़्यादा ले सकते हो। तो ये हो गया इसके फ़ायदे। अब नुकसान भी तो कुछ होगा, उसको भी तो समझते हैं कि नुकसान क्या होगा, उसको सबसे पहले हम देखते हैं। तो नुकसान ये होता है कि इस अकाउंट को खुलवाने में आपका पैसा का जो इंटरेस्ट होता है वो थोड़ा गिर जाता है। अब कैसे? अब जो पैसे का वैल्यू है वो आप मार्केट में देख रहे हो, समझ रहे हो, तो क्या है रेट, दुनिया का जो रेट है हर चीज़ों का दाम बढ़ रहा है और आप अपने पैसों को कहीं इन्वेस्ट करके छोड़ चुके हो, लेकिन उसका इंटरेस्ट जो होता है वो अभी के मार्केट वैल्यू से कम हो रहा है, उसकी वैल्यू घट रही है, ये उसका होता है नुकसान। सेकेंड नुकसान क्या होता है कि जब आप इस अकाउंट में, इस Saving Account में पैसों को रख करके थोड़े अमाउंट में या फिर ज़्यादा अमाउंट में भी और लंबे समय तक यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो क्या होता है आपका अकाउंट निष्क्रिय हो जाता है, यानी उसमें कोई गतिशीलता नहीं रहेगी, वो अकाउंट काम नहीं करता है। आपको बैंक जाना होगा और उसको वापस से चालू करवाना होगा। पैसों को कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अकाउंट काम करना बंद हो जाएगा, कहीं से पैसे आ नहीं पाएंगे, कहीं से पैसे जा नहीं पाएंगे। ऐसा होता है कब? जब आप लंबे समय तक कोई लेन देन नहीं कर रहे हैं, कोई ट्रांजेक्शन नहीं कर रहे हैं। जैसे मेरा भी ऐसा हुआ था, मैंने पाँच सौ रुपये डाल करके Saving Account खुलवाया और वापस उसको छोड़ दिया वैसे ही। कभी दो तीन साल लग गए मुझे वापस को चालू करवाने में, क्योंकि मैंने दो तीन साल तक कोई लेन देन किया ही नहीं था। तो ऐसा मेरे साथ हो चुका है। अब हम आते हैं कि आखिर ये अकाउंट खुलता कैसे है। बहुत को माइंड में होगा क्या कि आखिर ये अकाउंट खुलेगा कैसे, तो इसको भी खुलने के कुछ प्रोसीजर होते हैं। जैसे सबसे पहले हम देखते हैं कि कौन-कौन इसको खुलवा सकते हैं। तो ये दो टाइप के होते हैं, इस अकाउंट को खुलवाने के भी दो तरीके होते हैं। Saving Account के अंदर भी दो तरीके हैं। पहला क्या है, एक में आप पर्सनल आदमी यानी वन पर्सन आदमी अपना अकाउंट खुलवाता है। दूसरा होता है यहाँ पे joint Account, यानी पहला होता है हमारा personal Account यानी एक व्यक्ति का अकाउंट, दूसरा होता है हमारा joint Account, जिसमें क्या होता है जो पर्सनल आदमी है वो क्या करेगा, वो अपना एक इंडिविजुअल क्या करेगा, अकाउंट खुलवाएगा। ऐसा होता है बैंक के अंदर। दूसरा क्या प्रोसेस है कि इसमें आप joint Account खुलवा सकते हैं। joint Account क्या, यानी husband wife, brother sister sister, माँ बेटी, पापा बेटा, ऐसे करके आप क्या कर सकते हो, अकाउंट खुलवा सकते हो joint Account. लेकिन शायद बहुत कम लोगों के पास ये अकाउंट होगा। यहाँ पे क्या हो रहा है कि अगर आपने joint Account खुलवाया तो उसमें क्या होगा, आप भी पैसे निकाल सकते हो, आप भी पैसे निकाल सकते हो, कोई भी निकाल सकता है, अकाउंट वन है, जमा भी ये कर सकते हैं, जमा भी ये कर सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं कि एक ही आदमी करेगा। joint Account है यानी कोई भी पैसा निकाल सकता है, कोई भी जमा करवा सकता है। बस प्रॉब्लम कहाँ आती है, सिग्नेचर दोनों का चाहिए। पैसे निकालने वक्त सिग्नेचर दोनों का चाहिए। एक आदमी चाहे कि सारे पैसे मैं निकाल लूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता है, क्योंकि क्या है ये? ये है joint Account, यानी आपको ज्वाइंट में सारे काम करने होंगे। पैसे जमा करने वक्त इतना रूल नहीं होता है, लेकिन बहुत स्ट्रिक्टली रूल होता है जब आप पैसे निकालते हो, आपको दोनों का सिग्नेचर के बिना पैसे निकालने की बैंक से नहीं मिलेगी। तो ये बात आप याद रखिएगा। इसलिए मैंने कहा है ये अकाउंट बहुत कम लोगों का होगा। अब आता है कि आखिर इस अकाउंट को खुलवाने में क्या-क्या प्रोसेस होंगे। तो इस अकाउंट को खुलवाने के लिए तीन चार प्रोसेस होते हैं, बहुत आसानी से खुलता है। आपका एक एड्रेस लगेगा, आपका एक आधार कार्ड लगेगा, दो पासपोर्ट साइज फोटो लगेगी और आपका जो घर है उसका एक बिजली बिल लगता है। जैसे आपका एक घर है तो उसका प्रमाण लगता है कि आपके पास घर है, आप आखिर कहाँ के स्थायी हो। तो ये आपको एक नॉर्मली चार डॉक्यूमेंट लगते हैं और आपका अकाउंट खुल जाता है। एक बात और याद रखना है, इसमें क्या होता है, आपको एक गारंटर चाहिए होता है जो कि गारंटी ले सके कि आप उसका बैंक का पैसा लेके भागोगे नहीं। तो ये भी होता है एक Saving Account को खुलवाने के अंदर। अब अकाउंट खुल गया, जानकारी हो गया कि कैसे ये काम करता है, लेकिन अकाउंट खुलवाने के बाद क्या होगा? तो अकाउंट खुलवाने के बाद आपको तीन चीज़ें मिलती है। क्योंकि पहला क्या होता है, पहला हमने देखा कि क्या मिलता है हमें, एटीएम कार्ड मिलता है, जिसको हम Debit Card भी बोलते हैं, जिसके थ्रू आप एटीएम से पैसा डालते हो निकालते हो कहीं से भी कहीं पे भी। दूसरा क्या होता है कि आपको एक passbook मिलेगा। passbook क्या होता है कि जब आप कोई भी लेन देन कर रहे हो तो उसका एक प्रिंटिंग होता है किस पे, passbook पे। तो क्या आपको बताता है कि आपने पैसे कहाँ कहाँ खर्च किए हैं, कहाँ कहाँ लेन देन किए हैं, उसके लिए आपको passbook मिलता है। तीसरा क्या मिलता है, तीसरा मिलता है आपको check book, जो कि आपके ऊपर डिपेंड कर रहा होता है कि आपको लेना है नहीं लेना है। check book से क्या होता है कि वो एक डायरी टाइप का होता है, उसमें आप अमाउंट लिखोगे, आपको मन नहीं करता है बैंक जाने का तो आप अमाउंट लिखोगे, साइन करोगे और कुछ जो राशि है उसमें कुछ कुछ और भी डिटेल होते हैं, डेट होता है, उसको आप फुलफिल करोगे और जिसको देना है पैसा उसको आप बड़े बड़े अमाउंट में भी दे सकते हो, जैसे दो लाख तीन लाख भी दे सकते हो। तो ऐसा कब होता है, चेक प्रोसेस में। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको चेक लेना है नहीं लेना है, Debit Card भी लेना है कि नहीं लेना है आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप बोलो कि मुझे Debit Card नहीं चाहिए, बैंक आपको नहीं देगी। तो ये भी आपके ऊपर डिपेंड करता है। एज का भी लिमिट होता है, जैसे माइनर अकाउंट खुलता है जो कि कम एज वाले लोग होते हैं, जो कि 18 साल से कम के होते हैं, तो उनको ये Debit Card नहीं मिलता है, 18 के बाद ही मिलता है। दूसरा क्या होता है, ज़्यादा एज वाले लोग, तो उनको कुछ कुछ सुविधाएं होती है, कुछ कुछ यहाँ पे आपको इंटरेस्ट ज़्यादा मिलता है, ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं होता है। ये कब होता है, जब आपका अकाउंट खुल गया हो, तो ऐसा अकाउंट खुलने के बाद होता है।
एक और प्रोसेस क्या होता है कि जब आप अकाउंट खुलवाते हो तो आप ज़ीरो पैसे पे भी खुलवा सकते हो और कुछ मिनिमम अमाउंट पे भी खुलवा सकते हो। जैसे मैंने बताया अभी क्या था, private bank, सरकारी बैंक। private bank कुछ मिनिमम रेंट रखती है कि कहीं आप उसका पैसा लेके भागोगे तो नहीं, ऐसा उनको शक होता है। ऐसा उनको यकीन दिलाने के लिए आप क्या करते हो, मिनिमम अमाउंट उनका मेंटेन रखते हो, जो कि पाँच हज़ार, दस हज़ार इस तक का होता है। जो सरकारी बैंक होता है उनको भरोसा होता है आप पे, वो नहीं बोलते हैं ऐसा कि हाँ मिनिमम अमाउंट आप अपने बैंक में रखिए, आप अपना अकाउंट शून्य भी रख सकते हैं, उनको कोई दिक्कत नहीं है, बस अकाउंट हो। ऐसा भी होता है सरकारी बैंकों में। अब आता है कि आप पैसे निकालोगे कैसे। आपको नहीं मन है कि मुझे Debit Card चाहिए, आपको नहीं मन है कि मुझे check book चाहिए, तो अब आपको क्या मिलेगा? तो आप जाइए, जाइएगा बैंक, passbook लीजिएगा। passbook तो आपको देना ही पड़ेगा, दिखाना ही पड़ेगा कि आपका अकाउंट है इस अकाउंट में, इस बैंक में, इस शाखा में। तो आप passbook लेके जाइएगा, वहाँ पे आपको एक पर्ची मिलेगी जो कि होगी राइट, वाइट और रेड की, या फिर पिंक होता है, हल्का पिंक होता है, रेड मिक्स पिंक मिक्स होता है। आप वाइट पर्ची में लिखोगे जमा करने वाली राशि, पिंक पर्ची में लिखोगे निकालने वाली राशि। जब आपको पेमेंट जमा करना है, पैसे जमा करने हैं तो वाइट पर्ची लोगे, और जब आपको पेमेंट निकालना है, पैसे निकालना है तो आप पिंक पर्ची का यूज़ करते हो। वहाँ पे सारे जितने भी इंफॉर्मेशन होंगे उसको फुलफिल करोगे और पैसे निकाल लेंगे। तो ये सारे प्रोसेस होते हैं एक Saving Account के अंदर। लेकिन याद रखिएगा ये कुछ फिक्स नहीं है, क्योंकि जो गाइडलाइन होता है बैंकों का, बैंकों की शाखाओं का, वो बदलते रहता है, उसमें फ्लक्चुएशन होते रहता है। तो आप ये करो कि हाँ कैसे अकाउंट खुलता है, किस तरह से आप पैसों का लेन देन कर सकते हो और किस तरह से अपने अकाउंट को प्राइवेट और joint Account रख सकते हो। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर कोई भी यहाँ पे दिक्कत हो रहा है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। Thank you.